Hello guys, welcome back to my channel. मेरा नाम है अमोघ। ये है ऑल न्यू 2023 Hyundai Exter का top spec variant SX optional. गाड़ी बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव और बीस्ट लुक के साथ निकाली है Hyundai ने। फ्रंट में आपको मैसिव Hyundai का लोगो मिलेगा, नीचे Exter की बैजिंग मिलती है, उसके नीचे ग्रिल के ऊपर आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलते हैं जो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं कार के फ्रंट लुक को। बम्पर के ऊपर आपको नंबर प्लेट हाउसिंग मिलेगी, ब्लैक और सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिलती है एक स्पोर्टी लुक के लिए। प्लस आप स्क्रू ट्रीटमेंट देख रहे हो, ऐसा लग रहा है कि एक रगेड एसयूवी वाला फील कार को दे रहा है, no two ways about it. And ये कलर देख रहे हो आप, रेंजर खाकी colour, one of the favourite colour लगा मुझे Exter के अंदर। ये आप देख रहे हो गाड़ी के D R Ls, H shape में डी आर एल्स बहुत प्रीमियम लग रहे हैं। इसी के साथ आपको इंडिकेटर में हेलोजन बल्ब का ऑप्शन मिलता है, सराउंड्स में पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलेंगे। ये आप देख रहे हो गाड़ी के हेडलैम्प्स, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं हाई बीम और लो बीम के लिए, पियानो ब्लैक इंसर्ट्स और क्रोम की सराउंडिंग मिलेगी। ओवरऑल कार का जो फ्रंट डिजाइन है ना, वो इसके कॉम्पिटिटर Tata punch से ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है, ये बात बोलनी पड़ेगी। पंच इसके आगे हल्की ज़रूर लगती है। साइड में आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग मिलेगी जो all over the car run करती है। ये है 15 inches diamond cut alloy wheels, 175 65 R 15 is the profile. Front में मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन मिलता है, रियर में टॉर्शन बीम सस्पेंशन मिलेगा। 185 mm की मैसिव ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है Exter के अंदर। साइड में you get this sporty design की क्लैडिंग। ये आप देख रहे हो गाड़ी के O R V Ms electronically adjustable, electronically foldable plus welcome feature के साथ पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलेंगे। और ये एक डुअल टोन वाला वेरिएंट है तो आपको पिलर्स और रूफ पियानो ब्लैक इंसर्ट्स के साथ मिलती है जो इस कलर को काफ़ी कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं। ब्लैक कलर की आपको रूफ रेल्स मिलेंगी, सनरूफ मिलती है इस वेरिएंट के अंदर जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट है, शार्क फिन एंटीना भी मिलता है। साइड प्रोफाइल में अगर मैं इसे कॉम्पिटिटर की बात करूँ Tata punch, उससे काफ़ी ज़्यादा प्रोपोर्शनेट गाड़ी मिलती है। प्लस कट्स एंड क्रीजेस काफ़ी कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं कार को। ये आप वेन्यू देख रहे हो जो कि Exter का ही अपग्रेडेड वर्जन है, लेकिन अगर आपको इतनी बड़ी गाड़ी नहीं चाहिए, सिटी पर्पस के हिसाब से इतनी बढ़िया गाड़ी निकाली है ना Exter, ये बात बोलनी पड़ेगी। 37 लीटर्स की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी, प्लस सी पिलर पे आपको sort of a textured material मिलता है पियानो ब्लैक इंसर्ट्स के साथ। सो Hyundai का डिज़ाइन लैंग्वेज यार बहुत ही बढ़िया लगा मुझे Exter के अंदर। रियर प्रोफाइल की बात करें ना तो रियर प्रोफाइल मुझे फ्रंट से भी ज़्यादा बेटर लगा। ऊपर आपको स्पोर्टी लुकिंग स्पॉइलर मिलेगा, high mount stop lamp, rear defoggers, wipers का ऑप्शन मिलता है टॉप स्पेक वेरिएंट के अंदर। बीच में Hyundai का लोगो मिलेगा और ये ब्लैक कलर की स्ट्रिप मिलती है टेक्सचर डिज़ाइन के साथ, जो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, ये बात बोलनी पड़ेगी। नीचे Exter की बैजिंग मिलेगी, SX की बैजिंग मिलती है। बम्पर के ऊपर आपको ब्लैक कलर की और सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिलती है जो कि एक स्पोर्टी लुक दे रही है कार को। दो रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे और दो ही पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। यहाँ पे Hyundai ने कॉस्ट कटिंग कराए। ये आप देख रहे हो गाड़ी का टोइंग हुक और एग्जॉस्ट पाइप।
And the best part is Exter के अंदर आपको सीएनजी का ऑप्शन भी मिलता है। मतलब Hyundai ने ना फ्यूल इकोनॉमी का भी बढ़िया से ध्यान रखा है। ये आप देख रहे हो गाड़ी के टेल लैम्प्स एच शेप में आपको एलईडी टेल लैम्प्स मिलेंगे। इंडिकेटर और रिवर्स लाइट में आपको हेलोजन बल्ब ही मिलता है। सेफ्टी की बात करें तो सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड मिलते हैं across all variants, ABS, EBD, ESC, vehicle stability program जैसे सेफ्टी फीचर्स भी आपको Hyundai Exter के अंदर मिल जाएंगे। चलिए बूट ओपन करके देखते हैं तो आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिलता है बूट ओपन करने के लिए। ये आप देखो reverse parking camera, licence plate light, licence plate area भी मिलता है आपको। बूट स्पेस की बात करें तो आपको 391 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस मिलता है, जो कि मोर देन सफिशिएंट है एक स्मॉल फैमिली के लॉन्ग ट्रिप्स के लिए। प्लस ये डीप बूट मिलता है तो अच्छा खासा सामान आप इसके अंदर लोड इन कर सकते हो। पार्शल ट्रे का ऑप्शन भी मिलता है। बूट में लेफ्ट हैंड साइड आपको एक बूट लैम्प मिलता है, प्लस राइट हैंड साइड आपको एक हुक मिलता है बैग्स को हैंग करने के लिए। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स का ऑप्शन नहीं मिलता, आपको बेंच स्टाइल सीट ही मिलेगी। स्पेयर व्हील की बात करते हैं तो अलॉय व्हील नहीं मिलता और ये 14 इंचेस का मिलता है, तो यहाँ पे कॉस्ट कटिंग करी है Hyundai ने। स्पेयर व्हील की प्रोफाइल आपको one sixty five seventy R fourteen मिलती है। यहाँ पे आपको दो लीवर्स मिलेंगे जिनको आप पुल करके इसकी रियर सीट को फ्लैट डाउन कर सकते हो एंड तब आपके पास काफ़ी ज़्यादा रूम मिल जाता है। अगर आपको अपना हाउस शिफ्ट करना है तो इजीली कर पाओगे। सो जोक्स अपार्ट, गाड़ी के अंदर जो स्पेस है ना वो बहुत अच्छे से यूटिलाइज किया है Hyundai ने, ये आप चेकआउट कर सकते हो। चलिए बूट को क्लोज करते हैं तो बूट को क्लोज करने के लिए यहाँ पे आपको लीवर मिलता है जिसको पुल करके इसके बूट को क्लोज कर सकते हो। एंड ऑनेस्टली बूट मुझे थोड़ा सा हल्का लगा, अगर मैं कंपेयर करता हूँ डोर से ना तो बूट थोड़ा सा हल्का है। Exter के अंदर आपको टोटल 9 कलर ऑप्शंस मिलते हैं एक्सटीरियर के लिए एंड इंटीरियर्स के लिए आपको टोटल 3 कलर ऑप्शंस मिलते हैं। एंड एक चीज़ और दिखाता हूँ, जो डिज़ाइन लैंग्वेज है ना Hyundai की रियर डोर की, वो मुझे थोड़ी सी अट्रैक्टिव लगी। ये आप देखो, ये जो बॉक्सी डिज़ाइन मिलता है ना, ये मुझे अच्छा लग रहा है, काफ़ी कॉम्प्लीमेंट कर रहा है कार को। ये देखो आप, जब ये डोर ओपन होता है ना तो इस वजह से डोर भी काफ़ी वाइड ओपन होता है, तो स्टेप इन करना और स्टेप आउट करना भी कार से ईजी हो जाता है। डोर पैड्स आपको ब्लैक कलर के मिलेंगे, हार्ड प्लास्टिक्स मिलते हैं। ये आप देख रहे हो गाड़ी के door handles, sort of a textured material मिलता है डोर पैड्स के ऊपर। Power window control, 1 litre bottle holder और स्पीकर ग्रिल मिलती है। स्कफ प्लेट का आपको ऑप्शन नहीं मिलता Exter के अंदर। बेंच स्टाइल सीट मिलती है और ये आप देख रहे हो फैब्रिक अपहोल्स्ट्री। लेदर का ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन साइड में लेदर मिलती है, पूरी लेदर सीट्स नहीं मिलेंगी। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको Exter के रियर सीट में। फ्रंट सीट्स मेरे हाइट के अकॉर्डिंगली एडजस्टेड है, which for reference is 5'9। Decent amount of आपको लेग रूम मिलता है, प्लस पैर को नीचे स्ट्रेच करने के लिए भी स्पेस मिलता है। फ्लोर हम्प ऑलमोस्ट फ्लैट मिलता है, सो दो एडल्ट और एक किड सफिशिएंट रहेगा इस कार के अंदर। आप हेडरूम चेक कर सकते हो, क्योंकि ये स्कूप्ड आउट है ना, ये देखो ये स्कूप्ड आउट है, तो हेडरूम भी काफ़ी अच्छा मिलता है इसके अंदर।
फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे इसके अंदर, एयरबैग्स की badging, height adjustable seat belts नहीं मिलती, grab handle, grab handle and hook, reading lamp मिलेगा आपको, हेलोजन रीडिंग लैम्प, डुअल आपको हेडरेस्ट मिलेंगे, थर्ड पैसेंजर के लिए नहीं मिलता, और ये थर्ड पैसेंजर की आपको सीट बेल्ट मिलेगी, डुअल एसी वेंट्स और नीचे आपको एक 12 वोल्ट का पावर आउटलेट मिलेगा। और ऐसी लगती है कुछ गाड़ी रियर एंड से। ये तो आपको बिल्कुल ऐसी लगी जैसे आप नियोस में बैठे हो, लेकिन कार का जो एक्सटीरियर है ना वो बहुत ज़्यादा बड़ी और प्रीमियम है। अब चलते हैं बाहर की तरफ। ड्राइवर साइड डोर के ऊपर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलेगा कीलेस एंट्री के लिए। ड्राइवर साइड डोर पे ही मिलता है, पैसेंजर साइड डोर पे नहीं मिलता। डोर पैड की बात करें तो आपको ब्लैक कलर का ही मिलता है, ऑल ब्लैक हार्ड प्लास्टिक्स मिलेंगे। डोर पैड पे आपको सॉर्ट ऑफ टेक्सचर्ड मटीरियल मिलता है। Power window controls, child lock safety button, lock unlock के बटन और ओआरवीएम कंट्रोल करने के बटन मिलेंगे। ड्राइवर साइड की विंडो आपको ऑटो डाउन फंक्शन के साथ मिलेगी, ऑटो आपका फीचर नहीं मिलता। डोर पैड पे आपको वन लीटर बॉटल होल्डर मिलेगा और स्पीकर ग्रिल मिलती है। सीट्स की बात करें तो आपको हाइट एडजस्टेबल सीट्स मिलेंगी। हाइट एडजस्ट करने का lever, back rest angle adjust करने का लीवर और यहाँ से आप सीट्स को फ्रंट और बैक एडजस्ट कर सकते हो। ये है गाड़ी के पेडल्स, प्रॉपर डेड पेडल भी मिलता है आपको। ये आप देख रहे हो गाड़ी का फ्यूज बॉक्स, ऊपर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने का बटन मिलेगा, रियर व्यू कैमरे का बटन मिलता है, हेडलाइट लेवलर मिलेगा, इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है, एसी वेंट्स के सराउंड में पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलेंगे। ये जो आप वाइट स्ट्रिप देख रहे हो ना, ये कार का कलर है, जो भी कार का कलर होगा वो आपको एसी वेंट्स के सराउंड में भी मिलेगा। सीट्स की बात करते हैं तो आपको लेदर अपहोल्स्ट्री मिलती है साइड के खाली बोल्स्टरिंग में, बाकी आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री ही मिलेगी। तीन कलर इंटीरियर में ऑप्शंस मिलते हैं आपको। बोल्स्टरिंग मुझे बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल लगी, they hug you very nicely, तो सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल लगी मुझे एज़ कंपेयर टू पंच की अगर मैं बात करूँ तो। कार के अंदर हॉप इन करते हैं और ये आप देख रहे हो कार का fuel lid opener. Let me show you one more interesting feature जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट है। फुटवेल लाइटिंग मिलती है आपको एक्स्टर के अंदर ब्लू कलर की, बहुत बढ़िया लगी यार ये, बहुत बढ़िया लगी जब ये रात को लाइट अप करती है ना। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे आपको डोर ओपनिंग की वार्निंग भी दिखा रहा है, जो भी पर्टिकुलर डोर ओपन होगा उसकी ये वार्निंग देगा, which is very nice. So ये गाड़ी का लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है विच फील्स वेरी नाइस। और ये देखो कितना लाइट है यार ये। Hyundai की एक बात तो बोलनी पड़ेगी, मतलब इतने लाइट स्टीयरिंग व्हील्स देते हैं ना। बीच में Hyundai का logo, horn, nice horn, airbags की बैजिंग। यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट कंट्रोल करने के बटन्स मिलेंगे, वॉइस कमांड का बटन, मोड का बटन, कॉल पिक या ड्रॉप करने का button, star button, volume up करने का बटन, वॉल्यूम डाउन करने का बटन, चैनल सी करने के बटन्स। यहाँ पे आपको एमआईडी में टॉगल करने के स्विचेस मिलेंगे, प्लस क्रूज कंट्रोल के बटन्स मिलते हैं। स्टीयरिंग व्हील आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हो, टेलीस्कोपिक नहीं कर सकते। यहाँ पे आपको फ्रंट और रियर वाइपर का लीवर मिलता है। यहाँ पे आपको फ्रंट और रियर हेडलैम्प्स का लीवर मिलता है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलते हैं आपको इसके अंदर। ये आप देख रहे हो गाड़ी का instrument cluster. Left hand side आपको स्पीडोमीटर दिखा रहा है, digital speedometer. Right hand side आपको आरपीएम मीटर दिखा रहा है, डिजिटल आरपीएम मीटर। नीचे आपको right hand side temperature meter दिखा रहा है और लेफ्ट हैंड साइड दिखा रहा है फ्यूल लेवलर। ऊपर आपको डिस्टेंस टू एम्प्टी दिखा रहा है, total kilometres, average range, outside temperature जैसे बेसिक इन्फॉर्मेशन ये दिखाई गई। This is totally Hyundai thing. ये आपको कंपास uh, दिखा रहा है। उसके अलावा आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाएगा इसके अंदर। Trip B, trip A, trip B, since refuelling, ये टिपिकल Hyundai थिंग्स है जो आपको इसके अंदर मिल जाती है, विच इज़ वेरी नाइस. ये आप देख रहे हो गाड़ी का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट पैनल, ये आपको सेम सिमिलर मिलता है जैसे आपको नियोस में आ रहा है। पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलते हैं यहाँ पे, जिसके अंदर आपको Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, radio, navigation जैसे सारे फीचर्स मिल जाएंगे। ये वही सेम यूनिट है जो आपको अदर Hyundai की कार्स के अंदर मिलती है। वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो, नेविगेशन आप कर सकते हो। इसके अलावा आप मीडिया में जा सकते हो, नेविगेशन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, मैप्स का आपको ऑप्शन मिल जाता है। ये ट्यून करने का बटन हो गया और आप इसको पुश करके ऑफ भी कर सकते हो, ऐसा ही ऑन हो जाएगा। नीचे आपको एसी वेंट्स मिलेंगे, हैजार्ड लाइट का button, automatic climate control AC which is a chiller. Off करते हैं। यहाँ पे आपको एक टाइप सी पोर्ट मिलता है, एक यूएसबी पोर्ट मिलेगा। ये यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पैड का आउटलेट मिलता है, तो आपको एक यूएसबी पोर्ट यहाँ पे भी मिलेगा। Wireless charging pad, five speed one reverse manual transmission, gear boot पे आपको लेदर फिनिश मिलेगी। यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स, क्रोम टिप के साथ हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको पेन होल्डर या कॉइन होल्डर मिलता है। आर्मरेस्ट मैं मिस कर रहा हूँ, आर्मरेस्ट ज़रूर होना चाहिए था। यहाँ पे आपको स्पेस मिलेगी छोटा मोटा सामान रखने के लिए, ग्लव बॉक्स, और इसके अंदर आपको कूलिंग फंक्शन का ऑप्शन भी मिल जाता है। एंड ग्लव बॉक्स भी डिसेंट साइज है और इसका स्टाइल भी मुझे काफ़ी यूनिक और अच्छा लगा। यहाँ पे भी आपको सॉर्ट ऑफ अ टेक्सचर्ड मटेरियल मिलता है। ऊपर हार्ड प्लास्टिक्स मिलेंगे, लेकिन ये थोड़ा आपको सॉफ्ट मटेरियल मिलता है। एसी वेंट्स के सराउंड में आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलेंगे। पैसेंजर साइड सनशेड के ऊपर vanity mirror, halogen reading lamps, auto I R V M, S O S function के साथ प्लस ब्लू लिंक फंक्शन मिलता है आपको इसके अंदर। ड्राइवर साइड सनशेड के ऊपर आपको टिकट होल्डर या वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा, टिकट होल्डर मिलता है, वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा इसके अंदर। और ये इसका सनरूफ जो कि पंच में मिसिंग है लेकिन इसके अंदर मिलता है। और ये सनरूफ के controls, one touch open sunroof के साथ मिलता है आपको। इतना ये पूरा ओपन होता है, क्लोज करते हैं। और ये आप देख रहे हो गाड़ी का Bluetooth microphone. Overall fit and finish और गाड़ी की क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी अगर मैं कंपेयर करता हूँ पंच से। पंच को तो इसने बहुत अच्छे से टक्कर दिया है। और ऐसी आपको कुछ की मिलती है। ये आप देख रहे हो लॉक का बटन, अनलॉक का बटन और बूट रिलीज का बटन, टिपिकल Hyundai की। यहाँ पे क्रोम इंसर्ट्स एंड प्रीमियम भी है यार, की भी प्रीमियम है नो डाउट। और दो कीज मिलेंगी, दोनों सिमिलर कीज मिलती हैं।
रिवर्स गियर की बात करते हैं तो क्लच दबा के ऐसे आप इसका रिवर्स गियर लगा सकते हो। एंड ओवरऑल जो कैमरे की क्वालिटी है ना वो पंच से फार बेटर है, लैगी बिल्कुल भी नहीं है। गाइडलाइंस मिलेंगी और आप सेटिंग्स भी कर सकते हो इसके अंदर, ब्राइटनेस भी इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। और दो आपको मोड्स भी मिल जाते हैं कैमरा के, एक जूम मोड और एक wide mode, which is very nice. So overall कैमरे की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। एक बेस्ट फीचर जो मुझे लगा वो दिखाता हूँ आपको। फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर आपको डैश कैम का मिलता है एक्सटर के अंदर, जो कि रिकॉर्ड करता है आउटसाइड का भी और इनसाइड का भी वाइड एंगल के अंदर। One of the thumbs up feature from my side. चलिए बोनट ओपन करके देखते हैं तो आपको इसके अंदर पेट्रोल और सीएनजी का ऑप्शन मिलता है। पेट्रोल इंजन की बात करें तो आपको 1.2 लीटर फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 83 पीएस की power 114 newton metre of torque के साथ। बोनट पे आपको इंसुलेशन देखने के लिए नहीं मिलेगी और काफ़ी लाइट वेट बोनट मिलता है। आप ये देख चेक करो, बोनट और बूट मुझे काफ़ी लाइट वेट लगा एज़ कंपेयर टू डोर्स। और ये आप देख रहे हो इसका 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। वहीं अगर पेट्रोल प्लस सीएनजी की बात करें तो आपको 69 पीएस की पावर मिलती है 95 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क के साथ सीएनजी प्लस पेट्रोल के अंदर। ट्रांसमिशन की बात करें तो आपको पेट्रोल इंजन के अंदर मिलेगा 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एएमटी का ऑप्शन मिलता है। वहीं अगर सीएनजी की बात करें तो सीएनजी के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलेगा। डायमेंशंस की बात करें तो आपको 3.8 मीटर की लेंथ मिलेगी, 1.7 मीटर की विड्थ, 1.6 मीटर की हाइट मिलती है, 2450 mm का व्हील बेस मिलेगा एक्सटर के अंदर। प्राइसेस की बात करूं तो प्राइस लिस्ट मैंने आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर मेंशन कर दी है। सो, कैसी लगी एक्सटर जरूर बताना कमेंट में जाके। वीडियो जरा भी पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो गाड़ी लेने की सोच रहे थे एक्सटर। तो फिर चलिए मिलता हूँ ऐसी किसी और वीडियो में। Till bye, take care, signing off.